तो वैसे तो तुम रिलेट नहीं कर पाओगे, लेकिन फिर भी सुन लो कि ये कौन सा कॉलेज है यार जिसमें ये टीचर्स मुझे होमवर्क दे रहे हैं और उसके बाद में वो चेक कर रहे हैं और चेक ना कराने वाले का नाम भी लिख रहे हैं। मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं कॉलेज में हूँ या स्कूल में हूँ। तो अब मेरी फ्रस्ट्रेशन तो थोड़ी बहुत निकलती रहेगी, हम पढ़ेंगे हार्ट को। ये वीडियो नंबर चार है। इससे पहले वाले वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो एक एक मिनट के वीडियो है, कृपया उन्हें देख लें। धन्यवाद। तो अब हम पढ़ने वाले ग्रूव्स के बारे में। ग्रूव्स को पढ़ने से पहले थोड़ी बहुत एनाटॉमी याद कर लेते हैं कि दो एट्रिया होते हैं, दो वेंट्रिकल्स होते हैं। एट्रिया को सेपरेट करने वाला होता है इंटर आर्टिकुलर सेप्टम और वेंट्रिकल्स को सेपरेट करने वाला होता है इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम। एट्रिया और वेंट्रिकल्स को सेपरेट करने वाला होता है एट्रिया वेंट्रिकुलर सेप्टम। और इसी को अगर हार्ट को कवर कर लिया जाए, यानी कि एक्चुअल हार्ट देखा जाए, तो ये सब हो जाते हैं सेप्टम से ग्रूव। अब ग्रूव क्या है? ग्रूव एक स्पेस है जहाँ पे कोई कोई चीज़ें आ सकती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कोरोनरी सल्कस या फिर कोरोनरी ग्रूव। सल्कस और ग्रूव एक दूसरे का सिनोनिम है, तो इससे तुम याद कर सकते हो कि कोरोनरी ग्रूव या कोरोनरी सल्कस, इसी का दूसरा नाम है एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस। तो सबसे पहले हम देखेंगे राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल होता है, उसके बीच में एक सल्कस प्रेजेंट होता है जो ऑल द वे घूम के पीछे से घूम के लेफ्ट एट्रियम तक आ जाता है। उसके बाद में ये और आगे जा सकता है, लेकिन एओर्टा और पल्मोनरी ट्रंक की वजह से ये दिखना बंद हो जाता है। अब ये ग्रूव्स प्रेजेंट है तो क्यों प्रेजेंट है, क्या ऐसे ही प्रेजेंट है या फिर इनमें कुछ होता है, कुछ काम है इनका? तो हाँ, इनका ये काम होता है कि ये आर्टरीज को लेके जाते हैं या वेंस को लेके जाते हैं। तो राइट वाला हाफ जो है वो राइट कोरोनरी आर्टरी को लेके जाता है और लेफ्ट वाला पार्ट जो है circumflex branch of left coronary artery को लेके जाता है। अब ये सर्कमफ्लेक्स ब्रांच क्या है यार, ऐसे लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी लिख देते। तो देखो राइट कोरोनरी आर्टरी जो है वो हार्ट से डायरेक्ट निकलती है, इसलिए राइट कोरोनरी आर्टरी, जबकि लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी जो है दो ब्रांच में सेपरेट होती है, उसके बाद में एक ब्रांच होती है उसकी सर्कमफ्लेक्स ब्रांच, वो बाहर निकलती है, इसीलिए वो circumflex branch of left coronary artery कहलाती है। तो ये हो गया हमारा एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव। इसके बाद हम पढ़ेंगे इंटर एट्रियल और इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव। ये एक ही ग्रूव होती है, लेकिन एट्रिया के बीच में होने के कारण इंटर एट्रियल कह दिया गया और वेंट्रिकल्स के बीच में होने के कारण इंटर वेंट्रिकुलर ग्रूव कह दिया गया। अब इंटर एट्रियल ग्रूव जो है वो आगे से एंटीरियरली तो दिखती नहीं है क्योंकि पल्मोनरी ट्रंक और एओर्टा आ जाता है, जबकि पोस्टीरियरली ये दिख सकती है। अब इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव के दो पार्ट हैं, एंटीरियर और पोस्टीरियर। एंटीरियर वाला जाता है नीचे की तरफ थोड़ा लेफ्ट होके और पोस्टीरियर वाला ऊपर आता है थोड़ा राइट होके। बात एक ही है, क्योंकि वो लेफ्ट की तरफ देख रहा है और हमने हार्ट को घुमा लिया तो अब हमें वो लाइन राइट की तरफ दिख रही है। और पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव जो है वो डायफ्रामेटिक सरफेस पे या फिर इंफीरियर सरफेस पे बैठी हुई है।
इसके बाद में ये तीनों ग्रूव्स यानी कि इंटर एट्रियल, एट्रियोवेंट्रिकुलर और पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर या फिर सिर्फ इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव भी बोल दो, तो वो जहाँ पे पीछे मिलती है उस पॉइंट को स्पेशली नाम दिया जाता है crux of heart. External feature में हम सेकंड पॉइंट को समझेंगे एपेक्स ऑफ हार्ट को। तो एपेक्स का मतलब होता है जो कोना होता है, तीखा कोना, उसे कहते हैं हम एपेक्स। जैसे कि पिरामिड का टॉप हक को कहेंगे हम एपेक्स और जो नीचे का एरिया होगा उसे कहेंगे हम बेस। तो अगर तुम्हारी बॉडी में हार्ट इस तरह से प्रेजेंट है और तुम साइड व्यू से देखते हो तो वो कुछ इस तरह से दिखेगा, जिसमें एपेक्स होगा नीचे और बेस होता है ऊपर, यानी कि जो शार्प पॉइंट है वो हो गया एपेक्स और जो ब्लंट एरिया है वो हो गया बेस। तो बेस होता है अपवर्ड और पीछे की तरफ क्योंकि ये टेढ़ा है। हार्ट जो है तुम देख सकते हो कि थोड़ा टेढ़ा लग रहा है, और एपेक्स जो है डाउनवर्ड होता है यानी कि नीचे प्रेजेंट है और आगे की तरफ प्रेजेंट है यानी कि एंटीरियरली, और बेस हो गया पोस्टीरियरली। अब एपेक्स को हम डिटेल में समझेंगे। अब मैं अगर तुम्हारी बॉडी को बीच से काट दूँ और बीच की जो लाइन है उसे कहूँगा मैं मिड लाइन, तो मिड लाइन से अगर मैं स्केल लेके नापूँ तो एपेक्स आएगा कुछ 9 सेंटीमीटर दूर। और एपेक्स की सिचुएशन क्या होगी, तो एपेक्स की सिचुएशन होगी फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। अब इंटर का मतलब होता है दोनों के बीच में और कोस्टल वर्ड यूज़ होता है रिब्स के लिए, तो यहाँ पे आ जाएगी फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस जो कि होते हैं फिफ्थ और सिक्स्थ रिब के बीच में। और अगर इंसान जिंदा रहा तो यहाँ पे पल्सेशन फील हो सकती है। हाँ, मतलब समझे दया, मरे हुए इंसान में ये पल्सेशन नहीं आएगी। हे भगवान, किससे पाला पड़ गया है मेरा ये। क्या बोला तूने? नहीं नहीं सर, कुछ नहीं कुछ नहीं। अब दो पॉइंट बच जाते हैं, जिसमें एक पॉइंट आता है जो चिल्ड्रंस होते हैं जो कि दो साल तक के होते हैं, उनमें एपेक्स फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस तक प्रेजेंट होता है। और एक क्लिनिकल पॉइंट आता है जिसमें होता है डेक्स्ट्रोकार्डिया, जिसका मतलब है एपेक्स तुम्हारे लेफ्ट में ना होकर राइट में आ जाता है। जनरली ये कोई हार्मफुल नहीं होता और अनटिल किसी का एक्सरे ना किया जाए ये पता भी नहीं चलता है उसको है। इसके सिम्टम्स हो सकते हैं कि न्यूमोनिया वगैरह हो, लेकिन वो भी बहुत रेयर कंडीशन है। तो यो गाइस, क्या तुम भी घर बैठे बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो घर बेच दो और ऐसी फाइनेंशियल एडवाइजेस के लिए मुझे सब्सक्राइब करो। खैर, एक्सटर्नल फीचर में हम आगे बढ़ने वाले बॉर्डर्स के बारे में और सरफेसेस के बारे में। सबसे पहले हम बॉर्डर्स को डिफाइन करेंगे कि बॉर्डर्स क्या होते हैं। अब समझो कि ये फुटबॉल है और मैं कहूँ कि तुम इस फुटबॉल के बॉर्डर्स निकाल के लाओ, तो तुम कहोगे यार इसके बॉर्डर्स नहीं होते। अगर डब्बा वब्बा देता तो तुम बॉर्डर्स डिफाइन कर लेते कि हाँ ये लाइन्स border है। तो इसी तरह हमारे हार्ट्स और हमारे अदर ऑर्गन के भी बॉर्डर्स डिफाइन है, तो किस तरह से डिफाइन है? तो सिंपल सा आंसर है कि हमें जो सामने से दिख रहा है वही उसका border होता है। जैसे कि ये फुटबॉल को अगर मैं टू डी में बना लूँ तो वो कुछ इस तरह से दिखेगी। अब मैं इसके border डिफाइन कर सकता हूँ कि upper border, inferior border, right border या लेफ्ट border. तो इसी तरह हार्ट डिफाइन होता है कुछ इस तरीके से।
इसीलिए तुम्हें आगे पीछे देखने की ज़रूरत नहीं है, जो तुम्हें सामने दिख रहा है वही उसका border है। तो हार्ट के होते हैं चार border, upper border, right border, inferior border और लेफ्ट border. सबसे पहले हम पढ़ेंगे अपर border को। अपर border थोड़ा सा ऑब्लिक होता है और ये दो एट्रियम से बनता है, यानी कि लेफ्ट एट्रियम, राइट एट्रियम। इसमें मेजर पोर्शन जो कवर अप होता है वो लेफ्ट एट्रियम का होता है। इसके बाद में राइट border पढ़ेंगे। राइट border नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें राइट वाली चीज़ें होंगी। राइट में भी क्या, तो राइट एट्रियम, इसमें सिर्फ राइट एट्रियम होता है और ये ऑलमोस्ट वर्टिकल ही होता है। थर्ड आते हैं इंफीरियर border पे। इंफीरियर border में मेजर पार्ट जो होता है वो राइट वेंट्रिकल का होता है और थोड़ा सा बिल्कुल माइन्यूट सा हो जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल का। और लास्ट बचता है हमारा लेफ्ट border. तो लेफ्ट border में आता है लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट ऑरिकल। अब ऑरिकल क्या है? ऑरिकल एक मस्कुलर पाउच है एट्रियम का, जो कि उसको एक्स्ट्रा ब्लड लाने में हेल्प करता है। अब जान लेते हैं इनकी लोकेशंस को। सबसे पहले हम अपर border की लोकेशन को याद करेंगे। तो अपर border की लोकेशन जाती है सेकंड इंफीरियर कोस्टल कार्टिलेज से third superior border of costal cartilage तक। सेकंड आती है हमारी राइट border. तो राइट border हम पढ़ेंगे कि थर्ड राइट कोस्टल कार्टिलेज से जाएगी सिक्स राइट कोस्टल कार्टिलेज तक। थर्ड आते हैं हम इंफीरियर border पे। तो इंफीरियर border स्टार्ट होगी सिक्स्थ कोस्टल कार्टिलेज से फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस तक। उसके बाद में लास्ट आ जाते हैं फोर्थ, तो ये जाती है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस से सेकेंड border तक। तो इसके बाद पढ़ेंगे हम हार्ट के सरफेसेस को। सबसे पहला सरफेस आता है हमारा एंटीरियर सरफेस, या इसी को कहते हैं स्टर्नोकोस्टल सरफेस। स्टर्नो का मतलब sternal costal word is related to ribs. तो सबसे पहले ये सरफेस बनता है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल से, और थोड़ा बहुत बनता है लेफ्ट वेंट्रिकल से, और कुछ लोग मानते हैं लेफ्ट ऑरिकल से भी बनता है। ऑरिकल क्या चीज़ है? जो एट्रियम में एक्स्ट्रा ब्लड प्रोवाइड करने में मदद करे। अब एट्रियम नहीं दिख रहा लेकिन ऑरिकल दिख रहा है, इसका सेंस ये है कि एट्रियम के ऊपर ऑरिकल प्रेजेंट होता है, इसलिए वो थोड़ा बहुत दिखता है। अब एंटीरियर सरफेस के बाद में हम बात करेंगे पोस्टीरियर सरफेस की। इसी को हार्ट का बेस भी कहा जाता है, जो एपेक्स और बेस हमने पढ़ा था। तो ये मेनली फॉर्म होता है लेफ्ट एट्रियम से और इसका थोड़ा बहुत हिस्सा बनता है राइट एट्रियम से। अब इसके रिलेशन देखें तो जो बेस होता है उसमें चार पल्मोनरी वेन्स आती है जो कि लेफ्ट एट्रियम में खुलती है। अब पल्मोनरी वेन्स क्या है तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर लेंगे कि क्या है पल्मोनरी वेन्स। और राइट एट्रियम में आती है सुपीरियर और इंफीरियर वेना केवा, ये भी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे जब सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ाएंगे। अब इसका थर्ड रिलेशन है कि ये सेपरेट कैसे होती है वर्टिब्रल कॉलम से। तो वर्टिब्रल कॉलम क्या है, जो तुम्हारी रीढ़ की हड्डी है वो है वर्टिब्रल कॉलम, इससे सेपरेट कैसे होती है? तो ये सबसे पहले सेपरेट होती है पेरिकार्डियम से, जो कि इसकी प्रोटेक्टिव लेयर है। उसके बाद में इसमें होती है पल्मोनरी वेन्स, उसके बाद में उसके पीछे आता है इसोफेगस और एओर्टा, जिसकी मदद से ये दोनों सेपरेशन में रहते हैं। थर्ड आता है हमारा इंफीरियर सरफेस या फिर डायफ्रामेटिक सरफेस। इसे डायफ्रामेटिक सरफेस इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सेंट्रल टेंडन पे बैठा होता है डायफ्राम के। इसका दो तिहाई यानी कि टू थर्ड हिस्सा बनता है लेफ्ट वेंट्रिकल से और वन थर्ड हिस्सा बनता है राइट वेंट्रिकल से, और इन दोनों के बीच में होता है इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव।
और अब आते हैं फोर्थ और फिफ्थ सरफेस पे, जो कि है राइट सरफेस और लेफ्ट सरफेस। तो राइट सरफेस बनता है राइट एट्रियम से, ये सबसे छोटा सरफेस है। उसके बाद में आते हैं हम लेफ्ट सरफेस पे, तो लेफ्ट सरफेस होता है लेफ्ट वेंट्रिकल से और लेफ्ट ऑरिकल से। अब इसमें भी एक ग्रूव होता है जो कि होता है कोरोनरी ग्रूव, जो कि इसको अपर और लोअर पार्ट में बांटता है। इसके रिलेशन में आते हैं लेफ्ट फ्रेनिक नर्व, और जो लेफ्ट फ्रेनिक नर्व जहाँ से आ रही है उस रास्ते का नाम, यानी कि लेफ्ट पेरिकार्डियोफ्रेनिक वेसल्स। वेसल का मतलब होता है स्पेस, और इसके बाद में आता है पेरिकार्डियम।